तो जनाब अभी तलाग आप लोग HTML, CSS के साथ जावा स्क्रिप्टिंग लेंगविज का यूज करते होंगे पर कुछ लोगों को Python आती ही वो HTML, CSS के साथ Python का यूज करना चाहते हैं जो कि उनलोग को नहीं पता है कैसे करना है तो मैं गरंटी एता हूँ गर इस वीडियो को लास्तरा को वाच कर लोगे तो बहुत ही आसानी से आप HTML, CSS के साथ Python का यूज कर पाऊगे और आपको कुछ भी तीम जाम नहीं करना है बहुत चोटा सा एक ट्रीक है या फिर इसी मेथड है आप देख लोगे तो आप जान जाओगे तो वीडियो स्टार्ट करने वाले वीडियो स्टार्ट करने इस पर अगर नए हो तो चैनल को सब्स्राइब कर लो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाई तो जनाब हम भूगा चुके आप एक कंप्प्रूटर की स्क्रीन पर चलिए आब वह आपको मेथड बताने वाला हूं जिससे आप पाइथन का सक्सेस के साथ यूज कर सकते हैं उससे पहले एक छोटी सी चीट बताऊंगा जिस टॉपिक पर आज यह वीडियो बन नहीं इस पर मैंने कुछ एक साल यह मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी जो कि काफी एदा सक्सेस्फूल होई बाव लोगों ने देखा और पाइथन का के अंदर हेड के सक्षन के अंदर डालना होता है तो वैसे ही पाइथन का यूज करने के लिए पाइशी नाम का फ्रेमवर्ख समझ लो उसका सेडियन कॉपी करके डालना होता था तो पाइशी की वेबस्टाइट मैं आपको दिखाता हूं मैं Chrome को open कर लेता हूँ, PyScript आपको यहाँ पर दिखाता हूँ तो इस website पर जैसे ही हम लोग जाते थे, यह open source platform है, कोई आप से faces नहीं लेते हैं तो यहाँ पर उपर ही आपको क्या करते थे, कि link दे देते हैं CDN की जैसे ही आप link को copy करके अपने HTML webpage पर डालते थे तो आपका काम हो जाता था पर basically अब हुआ क्या है कि इन्होंने थोड़ा सा platform को change कर दिया है अब change करने के कारण जो CDN की link है वो लोगों को मिल नहीं पा रही है और documentation पर भी जाने के बहुत अंदर अलग-अलग method उन्होंने कर दिया है और इसको connect कर पाना HTML webpage से पहले कि तुलना में अब कठीन हो गया है बट actual मैंसा है ने reason जो original CDN link थी जो यहाँ पर upload कराई थी नोंने वो हटा दी गई है पर वो work अभी भी करती है तो CDN link मेरे पास पड़ी हुई है देखिए मैं आपको दिखाता हूँ यह पूरा dog type HTML का code है यह सिप इतनी link आप देखो यहाँ से लेकर इस जगा से यहाँ से लेकर वस यहाँ तक यह दो link होती हैं एक CSS के style sheet के और एक script file के अगर यह link आप copy करके अपने web page वे डाल देते हो जिन आप script के तौर पर python का use कर पाऊगे यह link अब लोगों को मिल नहीं रही है और ना मिलने के कारण से कुछ लोगों का तो हो जा रहा है जो अंदर जाकर खंगाल के चीज़े निकाल लेते हैं कुछ जो सिधन जान होते हैं नहीं अंदर जाकर इतना चीज़े निकाल पाते हैं वह comment करते हैं कि भाईया यह चीज़ हो नहीं रही है अब जब मेरा करना नहीं बंद करेंगे cdn बंद करने का रीजन आप समझ सकते हो सकता है कितने लोगों ने cdn के थ्रू वेबसाइट पर अपने python चला रखी हो और अगर आप cdn को हटा देते हो या कहीं ब्रोक कर देते हो लिंक को तो उनका प्रोजेक्ट ही वह बंद हो जाएगा तो व अगर मालो नहीं कॉपी करना है आपने पहले से कोई index.html फाइल बना रखी मालो जैसे यहाँ पर index.html मैंने बना रखा और यहाँ पर आपने इस तरीकी की boilerplate open करके रखी है तो boilerplate open कर ली कोई प्रॉब्लम नहीं आपको बस head वाले section में आना है head वाले section तो आप जानते ही हो copy करोगे तो py script framework क्यों है वो आपकी यहाँ से connect हो जाएगी आप connect होने पर चाहिए यह html page में आपकी python भी run होगी सच में भी यह बिल्कुल होगी देखो अब इसमें मैं आपको run करके भी दिखाने वाला हूं उसकी कोई tension नहीं लेनी मैं इसको go live करता हूं click और go live करने के ब html का code लिखता हूं h4 heading cba डाल देता हूं this is html इतना लिख दिया तो यह देखते हैं कि work properly हो रहा है कि नहीं हो रहा है रिक्रस करते हैं Okay this is html ठीक है आ रहा है आप क्या करना है हम लोगों को अब मैं यहाँ पर python का code लिखने वाला हूं तो python का code लिखने के मैं आ पर आता हूं और जैसे आप अभी तक JavaScript लिखते थे अगर आपको HTML पेज में JavaScript लिखनी है दोक्रों दो तरीके से वैसे तीन तरीके होता है पर में अगर जावा स्कृप्ट आप लिंक करते थे, एक इंटर्नल, एक इंटर्नल, इंटर्नल में क्या होता था, इस स्कृप्ट टैग आपको यूज करना होता है इस तरीके से, और स्क्रिप्ट टैग के बीच में आप यहाँ भी जावा स्कृप्त का रिखो गए, यह से कंसोल.log लिखते हैं लोग console.log hello ठीक है यह मैंने लिखा तो यह run हो जाएगा मैं आपको दिखाता हूँ मैं आप पर आऊँगा और एक वा फिर से refresh करूँगा तो यह पर python लगी हुई है तो आपको refresh करना होता है इंस्पेक्ट पर जाएंगे console पर जाएंगे और console window पर मैं एक सेकंड यहां से console पर जाता हूँ और just a second मैं इसको clear करता हूँ सबसे पहले Ctrl L और फिर से page request करता हूँ यह देखिए hello उपर आ रहा है ठीक है तो इस तरीके आप JavaScript run कर सकते हो बट आप यह समझो कि HTML में आप JavaScript run करना जानते हैं कि यह internal तरीका है और यह external तरीका होता है जिसमें आपको JavaScript file link करनी होती है अलग से बना के उसी तरीके से मैं Python को भी दिखाऊंगा कि Python internally यहां पर कैसे लिख के आप चला सकते हो और अलग से file बना कर भी कैसे चला सकते हो तो कुछ नहीं करना है जिसी script tag लिखा है इसकी आंगे लिख दो पी वाई पी वाई मैला Python और यह एक निसान होता है इसको आप माइनस के निसान बोल सकते हो पर original नाम हाइफन होता है तो हाइफन के निसान लगा देना होता है अब मैं आप एक Python का से simple print command लिख देता हूँ ठीक है hello और यह लिखने के बाद में आप semi-colonies में नहीं भी लगाते है तब भी काम चल जाता है मैं इसको run करता हूँ run connect बाद देखते हैं कि यह print होने के बाद hello यह आपर लिखके आता भी है यह नहीं आता है अब यहाँ पर दिखिए मैंने python का एक code लिखा है py script में और अगर यह चल जाता है देन आप यह समझ लिए कि python आप run कर पा रहे हैं तो एक काम करते हैं मैं इसको offer के दोबारा से open कर देता हूँ कि एक्चल में हो क्या रहा है जब लेड़ी एक बार चीज रन हो चुकी होती है तो कभी-कभी यह time ले लेता है this is html यह तो html का है और यह देखो hello hello आया लिखके यह कहां से आया python के कोड के थुरू आया क्योंकि html में तो कोई print कमांड होती नहीं है यह आप भी जान सकते हो और javascript में भी print कमांड होती नहीं है ठीक है सी लेंग में print f होता है सब में अलग-अलग होता है ठीक है सी प्रिंट जो है यह आपकी python के अंदर ही होती है इसका मेला हमारा python कोड रन कर रहा है ठीक है अब मैं यह आपर कुछ और कोड भी लिखता हूँ जैसे example के तौर पे हमालो a is equal to 5 और b is equal to 4 ठीक यह लिखा उसके बाद में मैंने कहा एक variable बना लेते हैं sum is equal to a plus b अच्छा python में एक चीज़ यह भी होती है अगर आप ध्यांत देखें जिससे आप यहीं पर अगर सी लेंग्वेज लिख रहे होते तो आपको बताना पड़ता के इंटीजर है अगर आप जावस्क्रिप्ट का भी यूज करना होता है पर इसमें आराम से हो जाता है print sum ठीक है अब इसको क्या करना है डेखना है कि यह रन हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है ठीक है ठोड़ा साइब बस एक इसू अभी पहले नहीं आ रहा था अभी जड़ा साय कि यह कभी कभी रेंट आइम ज्यादा ले लेता है यह को यह आ रहा है नाइन अब नाइन कैसे आरा है अशे आरा है कि आपने एक को फाइफ दिया बी को फोड दिया और उनको दोनों को सम कर दिया अब कॉमेंस की बात है कि HTML में आप कल्कुलियोशन नहीं कर सकते हो लॉजिकल जो आपका एक तरीके से ऑपरेट्शन होता है वो नहीं कर सकते हो ठीक है पर आपको यहाँ पर पाइफन में यह कोड रन हो रहा है अब हम लों क्या करते है कि एक्स्टर्नल फाइल पाइफन की है उसमें रन करके देखते हैं तो में डॉट पी नाम से मैंने बनाया अब इसमें क्या करते हैं यह जो हमारा कोड है यह वाला ठीक इसको क्या करते हैं पाइफन में लिख देते हैं पाइफन फाइल में अब यह एक्स्टर्नल फाइल को कैसे लिंक करना है पी व पर python file है तो direct हमनों लिख सकते है main.py अब यह link हो चुकी है, मैं इसको यहाँ पर run करके दिखाता हूँ, मैंने यह किया refresh और just a second, कोगे भी यह zoom क्यों है, क्योंकि मैंने zoom कर रखा है और यह देखे 9 आ रहा है, अब यह 9 इसलिए आ रहा है, क्योंकि आप यहाँ पर इसको link कर चुके है print hello क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि direct file के पास जो ची जाएगी, तो मालों यहाँ से connection direct file के पास चला गया, main.py के बाद, और इसको hello को काट कर अगर यहाँ पर लिख दोगे, इसके नीचे, ठीक है, तो यहाँ पर आएगा और इसमें इंडिटेशन का बहुत ज्यान लखना होता है python में, ठीक है, वैसे तो python बहुत easy होता है लिखने के लिए, पर इंडिटेशन का बहुत ज्यान लखना होता है, अगर space वगएरा उपर नीचे कर दोगे, यह लगा दोगे, तो code run नहीं करेगा this is html, यह कहां से आ रहा है, html के आपके heading text से, h4 से, ठीक है, 9 आपके python से आ रहा है, python के external file से, hello भी python के external file से आ रहा है, तो आपने यह देखा, कि आप python का use html के साथ कर पा रहे है, css भी सु include कर सकते हैं, वो तो आप जानते ही हो जाएगा, और अब आप यह समझ पा रह src से, ठीक है, तो ihove आपको समझ में आया होगा, कुछ भी change नहीं है, जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था, वहाई इस वीडियो में बताया है, बस फर्क इतना कर दिया, कि पिछली वीडियो में कहा था, कि आपको इनकी website पर जाना है, पाई script पर वहाँ से code को copy करन है, इस बार आपको कहीं नहीं जाना है, आपको बस इस वीडियो के description कोलना है, वहाँ पर यह आपको text file मिल जाएगी, डाउनलोड कर लेना, और आपको बस यह link कोपी कर लेना है, और अपने HTML के head tag के अंदर डाल देना, और अगर नहीं डाल देना, तो आप पूरा भी copy कर सक आपको, JavaScript add dial सीखना पड़ेगा, क्योंकि आप web development में कहां तक Python का यूज करो है, या फिर आप Django, Flask भी सीखो backend के लिए, तो वहाँ पर development की field ही अलग हो जाती, आप मर्न से Python की और स्विच कर जाते हो, पर अगर मर्न से सीखना पड़ेगा, पर अगर already Python आती, तो आप उसका सकते हो, क्योंकि coding की एक ऐसी दुनिया है, जहाँ पर हर चीज हर एक से connect है, ऐसा नहीं कि एक language आती तो दूसरे language के साथ वह interconnect नहीं हो सकती है, इसलिए मैंने ये तरीका बताया कि आप Python के यूज कर सकते हो, पर JavaScript भी सीख लेना, और JavaScript सीखना चाहते हो, तो दिस्क्रिशन में आपको complete free course का link डाल रखा है, जाना पूरी playlist बिल्कुल structure wise professional level पर बना रखिए, एक भी वीडियो पढ़ लोगे तो फैन हो जाओगे कि या कितना अच्छे से पढ़ाया है और आप पूरी playlist आप पढ़ोगे, वोजेट भी काफी ज़्यादा बनवाए हो, अभी भी मैं बनवा ठेंसोच फ्रेंट्स चैहें, चैह भारा